Hello everyone, this is Swati Chawla, welcome to my YouTube channel. स्वागत है एक बार फिर से आप सभी व्यूअर्स का हमारी Score Booster Series में for CBSE Class 11 Computer Science. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा एक program which is important, that is a Python program to display the Fibonacci series. But उससे पहले हम ये देखेंगे कि हमारी Fibonacci series कौन सी होती है, राइट? उसके पीछे का हम लॉजिक खुद से डेवलप करेंगे, फिर हम अपना प्रोग्राम बनाएंगे। और प्रोग्राम बनाने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please show your support by subscribing this channel और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका इस, लोगों के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। And at the end do share your views in the comment section as well. अब देखो Fibonacci series क्या होती है हमारे पास। इसमें हमारे को फर्स्ट टू terms गिवन होती हैं, that is 0 and 1, right. First two terms मुझे गिवन होंगी कौन कौन से, 0 और 1, ये फिक्स हैं। और जो आगे आने वाली नेक्स्ट टर्म है आपकी वो क्या है, पिछली दो terms का सम। लाइक मेरे पास जो नेक्स्ट टर्म आएगी वो क्या होगी, पिछली दो का सम, दैट मीन्स 0 प्लस 1 क्या हो गया, 1, तो नेक्स्ट टर्म इज 1। अब इसके बाद जो टर्म होगी वो पिछली दो का सम होगा, दैट मीन्स 1 प्लस 1 2। अब नेक्स्ट जो आएगी वो पिछली दो terms का होगा, 2 प्लस 1 3, 3 प्लस 2 5, 5 प्लस 3 8, इस तरीके से, राइट। तो क्लियर हो गया Fibonacci series क्या है। पहला 0 और 1 दो टर्म होंगी, नेक्स्ट वैल्यू जो होगी वो पिछली दो terms का क्या होगा, एडिशन होगा। क्लियर हो गया। अब देखो मुझे इसका क्या बनाना है, प्रोग्राम बनाना है। तो प्रोग्राम बनाने से पहले मेरे को क्या क्या पता होना चाहिए। एक तो ये 0 और 1 फिक्स है, सो दैट मीन्स मैं एक वेरिएबल ले लूँ, 0 डाल दूँ और सेकंड वेरिएबल में मैं 1 लिख दूँ, इनिशियलाइज कर दूँ स्टार्टिंग से। उसके बाद मैं ए और बी की वैल्यू को प्रिंट करा दूँ, प्लस मैंने एक एंड आर्ग्यूमेंट ले लिया कि भाई ये उसी के आगे नेक्स्ट वैल्यू प्रिंट हो, राइट। अब ध्यान से देखना मेरे पास लॉजिक क्या है नेक्स्ट वैल्यूज़ को प्रिंट कराने के। अब मैं एक तो ना यूज़र से एंटर कराऊंगी कि कितने नंबर ऑफ terms तक आप लोगों को प्रिंट कराना है, वो किस में आ गया, एन में। सपोज यूज़र ने एंटर किया 8, 8 terms प्रिंट करानी है। अब उन 8 terms में से 2 terms तो ऑलरेडी मैं प्रिंट करा चुकी स्टार्टिंग में, ए और बी। तो मैं अपना लूप कहाँ से स्टार्ट करूँगी, 2 से स्टार्ट कर दूँ, बिकॉज 0 और 1 दो वैल्यूज़ के लिए तो मैं ये दो वैल्यूज़ प्रिंट करा चुकी, राइट। तो 2 से लेकर के एन तक अपना लूप चला दोगे। अब ध्यान से देखना मुझे एक्चुअल में करना क्या है। ए प्रिंट हो गया, बी प्रिंट हो गया, यहाँ से ये 0 और 1 प्रिंट हो गया। अब लेट सपोज मैंने एक वेरिएबल लिया फिब नेम से।
उसमें मैं क्या करा रही हूँ, ए प्लस बी। तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, fib equals to A plus B. यही करना है ना, पिछली दो terms का सम। तो अगर ये वन है तो पिछली दो terms क्या है मेरे पास, ए प्लस बी, ए और बी है, दोनों को मैंने क्या कर दिया, एडिशन कर दिया, ठीक है। अब देखो हमारा जब भी हम लूप लगाते हैं जनरलाइज फॉर्म में लगाते हैं, दैट मीन्स मुझे हर बार ये A plus B A plus B करना पड़ेगा। अब मैं क्या करूँगी, हर बार मेरी ए और बी की वैल्यूज़ अपडेट हो रही हैं, ये ए और बी क्या है, पिछली दो terms. तो अब जब मैं नेक्स्ट टाइम अपना लूप चलाऊंगी, अब मैं इन दोनों को ऐड करूँगी, राइट। तो अब मेरे पास जो फर्स्ट है वो क्या है, बी। तो दैट मीन्स ए में किसकी वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई, और बी में किसकी वैल्यू आ गई, फिब की वैल्यू आ गई। और प्रिंट मुझे किसका कराना है, A plus B, that means fib की वैल्यू प्रिंट करानी है, राइट। अब ज़रा इसको एग्जीक्यूट करो। हमने Python ओपन किया, आईडीएलई न्यू फाइल ओपन करेंगे, यहाँ पर हम कमेंट लिख देंगे Python program to display Fibonacci series, right. अगर आप चाहो तो यहाँ लिख सकते हो आपकी fibonacci series क्या है, ज़ीरो वन, फिर वन, वन और वन टू, टू और वन थ्री, थ्री और टू फाइव और थ्री एट और फाइव थर्टीन। इस तरीके से ही आपकी चलती चली जाएगी अप टू एन terms, जितनी आपने यूज़र से एंटर करानी है, राइट। तो द वेरी फर्स्ट स्टेप, दो वैल्यूज़ मुझे पता है, ए की वैल्यू और बी की value, starting two terms zero and one. अब देखो ये तो मुझे प्रिंट कराना ही है, तो मैं ए और बी प्रिंट करा रही हूँ। अब मैं चाहती हूँ कि ना नेक्स्ट जो वैल्यूज़ है वो उसी के साथ नेक्स्ट लाइन में प्रिंट ना हो, उसी के आगे प्रिंट हो स्पेस दे करके। तो मैंने यहाँ पर एक एंड आर्ग्यूमेंट अपना लगा दिया, राइट। अब मैं क्या कर रही हूँ, for I in range, right. अब देखो एन terms प्रिंट करानी, अगर मैं एन तक लूप चलाऊंगी ना तो मेरे पास ये दो terms तो मैंने पहले ही प्रिंट करा दी, एक्स्ट्रा प्रिंट हो जाएंगी। तो इसीलिए मैं अपना लूप कहाँ से स्टार्ट करूँगी, टू से, राइट। अब ये चीज़ आप लोग ध्यान से देखना, कौन सी चीज़ ध्यान से देखोगे कि यहाँ पर हमने ए और बी की वैल्यू प्रिंट कराई ना, ए की वैल्यू क्या प्रिंट होगी ज़ीरो और बी की वैल्यू क्या प्रिंट हो गई वन। टू से एन तक अपना रेंज फंक्शन लगाएंगे हम, ठीक है। अब नेक्स्ट मुझे क्या करना है, ये ए की वैल्यू है, ये आपकी बी की वैल्यू है। अब मैं यहाँ पर लिख दूंगी fib equals to A plus B, because मेरे को ए और बी करना है, प्रीवियस टू terms का एडिशन करना है। जीरो प्लस वन कितना आ गया वन, और ये आपका किस वेरिएबल में हो गया, फिब वेरिएबल में। अब मैंने जो जनरलाइज्ड अपना लूप लगाया है वो किसके बेस पर लगाया है, ए और बी पर लगाया। तो नेक्स्ट टाइम मुझे दैट मीन्स ए और बी ही ऐड करने हैं। अब जब मैं इन दोनों को ऐड करूँगी, अब क्या क्या ऐड कर रही हूँ एक तरीके से बी और फिब।
तो दैट मीन्स आपके पास ए में बी वेरिएबल की वैल्यू आ गई और बी में फिब की वैल्यू आ गई, यही चीज़ लिखनी है, राइट। तो यहाँ पर अब हम लिख देंगे fib equals to A plus B, A में बी की वैल्यू आ गई और बी में फिब की वैल्यू आ गई। और प्रिंट मैं क्या करा रही हूँ यहाँ से फिब वेरिएबल की वैल्यू। डन। अब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। Let me just save this program. इसका नेम हमने दे दिया fibonacci series, इसको हमने लिख दिया लूपिंग वाले इसमें, ठीक है। चलिए, name n is not defined. हाँ, यूजर से एक इनपुट ले लेते हैं कि कितने terms तक आप लोगों को प्रिंट कराना है। Enter n, that means up to which terms you want to print, right. चलिए अब इसको एग्जीक्यूट करेंगे हम। इसको हमें यूजर से ऊपर एंटर करा लेना चाहिए, राइट। इसको मैं करा देती हूँ यहाँ पर एंटर। अब मैंने लेट सपोज यहाँ पर लिखा 8, तो दैट मीन्स 8 terms तक मुझे प्रिंट करना है। अब आप यहाँ पर देखो क्या मेरी ये 8 terms प्रिंट हो रही हैं, राइट। 1 2 3 4 5 6 7 8, राइट। अब देखो यहाँ पर ये प्रिंट कैसे हो रहा है, 0 और 1 तो मैंने वो ए और बी की वैल्यूज प्रिंट कराई है। 0 plus 1 1, 1 plus 1 2, 2 और 1 3, 3 2 plus 3 5, 5 plus 3 8 and 8 plus 5 13, right. तो इसको हम हमारी क्या बोलते हैं, fibonacci series, राइट। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा हमारा fibonacci series का प्रोग्राम। इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के साथ। Till then keep watching, keep smiling, keep studying. Bye bye.